हेलो दोस्तों, चलिए स्वागत है आपका Medstudclass में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक नई सिरप के बारे में जिसका नाम है Silybon सस्पेंशन और इसका कंटेंट है सिलिमैरिन सस्पेंशन 100 ml की बोतल में आ जाती है। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे इस चैनल Medstudclass को Subscribe कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो ये आकर्षक बोतल है, इसको बनाया गया है माइक्रो कंपनी ने। माइक्रो कंपनी इंडिया की एक स्टैंडर्ड कंपनी में आ जाती है और इसके काफी अच्छे रिजल्ट्स, प्राइसेस भी काफी अच्छे हैं, यानी इकोनॉमिकल है, आपको आप खरीद सकते हो। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो Silybon जो ये न्यूली लॉन्च्ड प्रोडक्ट है, इसका जो कंटेंट्स है सिलीमैरिन है, ये 100 ml की पैक में आ जाता है। इसके टैबलेट्स भी मिल जाते हैं आपको मार्केट में। ओके, तो मैं ये तो फिजिशियन सैंपल है दोस्तों और इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं, टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। दोस्तों, each five M L one teaspoon contain silymarin of thirty five M G होता है, जो कि सिलेमरिन क्या होता है, एक केमिकल होता है जो कि आपके लिवर को प्रोटेक्ट करता है, यानी आपके जो लिवर होता है, जो जो कलीजा बोलते हैं इसको, तो वो उसको प्रोटेक्ट करता है। जैसे कि मानो कि आपको वायरल हेपेटाइटिस हो गया, यानी वायरल हेपेटाइटिस कितने सारे वायरसेस होते हैं, जैसे कि viral hepatitis viral A B C D E, उसमें सबसे कॉमन होता है वायरल ए हेपेटाइटिस, जो कि आपको आप खाने पीने में अगर आप प्रिकॉशंस नहीं लिए तो उससे आ जाता है। जैसे कि आपने होटल में खाया जहाँ पे infected already virus A infected हो गया, या तो चाय पीने से, चाय वैसे तो गर्म होती है उससे स्प्रेड नहीं होता है, लेकिन दोस्तों अगर वो ठंडी है, अगर उसको वायरस इन्फेक्टेड हुआ है, उसका सलाइवा सिक्रीशंस वहां पर आ गए हैं, तो आपको लग सकती है। वायरल हेपेटाइटिस बी थोड़ा डेंजरस होता है क्योंकि वो लिवर फेल्योर करता है। हेपेटाइटिस सी भी डेंजरस होता है जो कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन से आता है। हेपेटाइटिस डी जो होता है वो सी बी के साथ होता है, यानी ये भी डेंजरस होता है। तो बस हेपेटाइटिस ए होता है, लेकिन वन परसेंट हेपेटाइटिस ए भी बहुत रिस्क होता है। लेकिन यारो दोस्तों याद रखिए कि हेपेटाइटिस जो होता है वो वायरल infection वो लिवर को पकड़ देता है, उसके काम करने के जो भी फंक्शंस होते हैं कम कर देता है। मानो कि आप ड्रग्स ले रहे हो, कुछ मेडिसिन जैसे पेन किलर ले रहे हो, जैसे पैरासीटामॉल ले रहे हो, ये भी लिवर से हो चले जाते हैं, या antibiotics ले रहे हो, हर ड्रग्स का जो मेटाबॉलिज्म होता है वो लिवर से होनी होती है, या तो किडनी से एक्सक्रीशन होता है, यानी बाहर निकल जाती है, यानी वो किडनीज को और लिवर को लोड पड़ जाता है। जब भी ये लिवर पर लोड पड़ता है तो लिवर के जो एक्टिविटीज होते हैं, फंक्शंस होते हैं, वो कम होने लगते हैं, जिसके वजह से लिवर में खराबी आ जाती है और आपको सुस्ती, आपको एक पेट का दुखना, आपको उल्टी आ सकती है और आपको खाने में इंटरेस्ट नहीं हो सकता, आपका भूख मर जाती है, इतने सारे कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो ये जो each five M L contain thirty five M G जो होता है, इसको आप फोर्टी टू डेज तक भी दे सकते हो। ये थोड़ी प्राइसी है, यानी कॉस्टली है दोस्तों।
लेकिन इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स है। इसको कैसे दिया जाता है ये आप डॉक्टर की सलाह लेकर इस्तेमाल करें, लेकिन इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स है। यानी मानो कि आपको डिस्पेप्सिया है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो भी हेल्प करता है, लेकिन स्पेशली जो लिवर को है ना वो बहुत अच्छा प्रोटेक्ट करता है दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हो इसके जो साइड इफेक्ट्स है इसमें दो देखे गए हैं, या तो इसमें आपको लूज मोशन हो सकता है या तो हेडेक हो सकता है, इसीलिए डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करें। ये प्योर एलोपैथिक है, आयुर्वेदिक नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हो आकर्षक बॉटल है, जैसे कि आपकी ओरोफर एक्सटी ड्रॉप की जैसे बॉटल आती है वैसे ही बॉटल में आती है। टेस्ट भी काफ़ी एक्सेलेंट है और इसके रिजल्ट्स भी काफ़ी एक्सेलेंट है दोस्तों। और आपको शेक करनी है और आपको पिलाना है कभी दो बार दिन में, और आपको 20 से 40 दिन भी दिया जाता है दोस्तों। ये लिवर प्रॉब्लम जैसे क्रॉनिक लिवर डिसीज है, लिवर डिसीजेस है, वायरल हेपेटाइटिस है, ड्रग इंड्यूस्ड लिवर डिसीजेस है, वैसे इसमें काफ़ी इस्तेमाल होता है। तो आपको याद रखनी है साइड इफेक्ट्स जैसे होते हैं कि हेडेक हो सकता है और लूज मोशंस भी हो सकते हैं। अगर आपको एलर्जी है या तो आप हेपेटिक एंसेफेलोपैथी यानी last stage of hepatic failure, जहाँ पे आपको हो, होश नहीं रहता पेशेंट को, जहाँ पे पेशेंट को हेपेटिक एंसेफेलोपैथी बोलते हैं, वहां पर ये इस्तेमाल नहीं होगी दोस्तों। तो इसीलिए इसका देखकर ही इस्तेमाल करें। और इसके जो इंस्ट्रक्शन भी दिया जाता है, लीफलेट भी यहाँ पर दिया गया है, सब इसका कंपोजिशन और इसका जो सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हो इसमें काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है आपको क्या करनी है, कैसे करनी है सभी, लेकिन डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस्तेमाल करें दोस्तों। ये बस याद रखिए कि जो सिलामरिन होता है वो आपके लिवर का दोस्त है, जो कि लिवर को प्रोटेक्ट करता है। लेकिन कितनी भी आसानी से मिल जाती हो, लेकिन आपको क्या करनी है, आपको आप डॉक्टर की सलाह लेकर इस्तेमाल करनी है, क्योंकि कुछ भी अच्छी चीज़ हो, ओवरडोज हो, वो भी कॉम्प्लिकेशन कर सकती है दोस्तों। ओके, तो मुझे यकीन है कि आप ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you दोस्तों।